इंडिया की आइकॉनिक रम ओल्ड मानिक बनाने वाले कपिल मोहन का निधन हो गया शनिवार को जानी मानी रम ओल्ड मंग के चेर्मेन कपिल मोहन का दिल का दौरा पढ़ने से निधन हो गया 88 साल के कपिल मोहन लंबे वक्स से बिमार चल रहे थे कपिल मोहन ने ओल्ड मानिक दिसंबर 1954 में लॉंच की थी और एक वक्त ऐसा भी था जब ये पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा बिकने वाली रम बन गई थी शराब की दुनिया में अपनी एक खास जगे बनाने वाली ओल्ड मानिक पहली ऐसी रम थी जो भारत के साथ साथ पूरी दुनिया में सबसे बड़ी ब्रैंड बन गई थी इसकी लोग प्रियता के पीछे एक बड़ा कारण ये भी था कि ये स्वाद और क्वालिटी में जितनी अच्छी थी उतनी ही सस्ती जिसकी वजह से ये हमेशा लोगों की पसंदीदा शराब बनी रही खबरों के मुताबिक मोहन को उनके गाजयबाद वाले घर में हाट अटेक आया था कपिल मोहन पहले आर्मी में थे वे ब्रिगेडिया रहते वे रेटायर हुए थे उन्हें 2010 ने पदमशिरी पुरसकार से भी नवाजा गया 2015 में सोशिल मीडिया पर अफ़ाओडी की कमपनी ओल्ड मंक को बन करने वाली है हाला कि तब मोहन ने खुद ही सामने आकर कहा था कि ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा है निउज एक्सप्रेस की रिपोर्ट